नारी सशक्तिकरण के दावे भले ही किए जा रहे हैं, लेकिन चुनावी मैदान में महिलाओं को पूरा हक नहीं मिल रहा। यही वजह है कि भीलवाड़ा संसदीय क्षेत्र के बेहतर साल के चुनावी इतिहास में एक भी महिला चुनकर संसद नहीं पहुँची। एक और बार फिर से दोनों ही प्रमुख पार्टियों ने भीलवाड़ा सीट से नारी शक्ति को दरकिनार करते हुए अपने सबसे बड़ी ताकत पर दाव खेला। Bjp ने इस बार भीलवाड़ा सीट से Damodar Agarwal को टिकट दिया है तो Damodar Agarwal भाजपा प्रदेश में महामंत्री है। वहीं congress ने विधानसभा अध्यक्ष रहे सीपी जोशी को उम्मीदवार बनाया है। भीलवाड़ा सीट से Bjp के वर्तमान सांसद सुभाष चंद्र बहेड़िया का टिकट Bjp ने काट दिया। भीलवाड़ा संसदीय क्षेत्र में शामिल भीलवाड़ा व शाहपुरा ज़िले तथा बूंदी के हिंडोली में कुल आबादी 29 लाख से अधिक है। इनमें इक्कीस लाख बहत्तर हज़ार मतदाता, महिला मतदाताओं की संख्या दस लाख उनचास हज़ार है। दस साल में ज़िले में महिला मतदाताओं की संख्या तीन लाख से अधिक बढ़ी है। भीलवाड़ा सामान्य सीट है, सबसे ज़्यादा यहाँ करीब तीन लाख ब्राह्मण भीलवाड़ा में है, जो कुल आबादी के लगभग पंद्रह प्रतिशत बताए जाते हैं। इसके अलावा दूसरे नंबर की बात करें तो करीब यहाँ लगभग डेढ़ लाख गुज्जर मतदाता है। भीलवाड़ा में सबसे ज़्यादा ब्राह्मण मतदाता बताए जाते हैं। ऐसे में चर्चा है कि इस सीट पर congress ने ब्राह्मण चेहरा उतारकर ब्राह्मण वर्ग को साधने की कोशिश की है और ब्राह्मण प्रत्याशी उतारकर अपना पक्ष मज़बूत कर लिया। इस सीट पर रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा। अगर बात करें उम्मीदवारों के राजनीतिक कैरियर की तो Damodar Agarwal वर्तमान में Bjp के महामंत्री हैं। उन्हें हाल ही में उदयपुर संभाग की ज़िम्मेदारी भी सौंपी गई है। Damodar Agarwal काफ़ी समय से Bjp से जुड़े हैं और वह संघ पृष्ठभूमि से आते हैं। वह काफ़ी समय तक संघ के लिए काम करते रहे, लेकिन बाद में उन्हें Bjp में भेजा गया। भीलवाड़ा में प्रमुख उद्योगपति में उनका नाम काफ़ी आगे है। Damodar Agarwal टेक्सटाइल में ट्रेड फेडरेशन के संस्थापक भी रहे। Damodar Agarwal ने जब अपनी राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी तो वह भीलवाड़ा नगर परिषद के पार्षद के रूप में चुने गए थे। वैसे Damodar Agarwal शाहपुरा ज़िले के जहाजपुर के रहने वाले हैं, वह जिला अध्यक्ष पद पर भी संभाल चुके हैं। बता दें, Damodar Agarwal पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं। पूर्व विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी किसी परिचय के मोहताज नहीं। राजनीति में करीब पाँच दशक से अपनी पहचान बनाने वाले सीपी जोशी 2008 के विधानसभा चुनाव में सबसे ज़्यादा चर्चा में आए, जब महज एक वोट से हारने के बाद सीपी जोशी मुख्यमंत्री पद की दौड़ से बाहर हो गए थे। कहा जाता है कि साथ ही सीपी जोशी ने भी इस बात को स्वीकार किया था कि वोटिंग वाले दिन सीपी जोशी की पत्नी और बेटी मंदिर चली गई थी, जिसकी वजह से उनकी पत्नी वोट नहीं दे पाई, जिसके चलते वो मुख्यमंत्री बनते बनते रह गए थे और उस समय ये पद अशोक गहलोत की झोली में जाकर गिर गया। सीपी जोशी के राजनीतिक करियर की बात करें तो सीपी जोशी ने पहली बार 29 साल की उम्र में 1980 में चुनाव लड़ा था।
जिसके बाद ही राजनीति में जोशी की सक्रियता बढ़ती गई और 2008 में पीसीसी के चीफ के पद पर काबिज किया गया। भीलवाड़ा सीट पर जहां एक और संघ पृष्ठभूमि से आने वाले Damodar Agarwal modi के चेहरे पर चुनाव लड़ रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर सीपी जोशी से अग्रवाल का मुकाबला काफी दिलचस्प हो सकता है। तो ये थे भीलवाड़ा के loksabha सीट के चुनावी समीकरण, जहां दोनों ही अनुभवी नेताओं में सीधी टक्कर काफी दिलचस्प नजर आ रही है। ऐसे में modi के चेहरे पर चुनाव लड़ रहे भाजपा पर क्या congress अनुभवी नेता डॉक्टर सीपी जोशी पार पाते हैं, यह बात देखने वाली रहेगी। अगली कड़ी में ऐसी ही एक और सीट की हम बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।